भले विपक्ष के नेता हों, हर तो हैं उनके सदन के व्यक्ति हो, वो उसी सदन में बैठते हैं जिस सदन में वो बैठते हैं, भले विपक्ष के वाली कुर्सी पे बैठते हों, पर उनके विधायक, उनके शासन में अगर विधायक के साथ इस तरीके से घटना हो रही है तो उनके विधायक के साथ भी हो सकता है।
जी बिल्कुल। जी।
और ये समझी सूझी रणनीति के तहत जो ये कार्य किया जा रहा है और बहुत निंदनीय, मैं इसकी बहुत निंदा करता हूँ।
उत्तर प्रदेश की शासन में अगर इस तरह से किसी विधायक के साथ कॉलर खींचा जाएगा और किसी के साथ दुर्व्यवहार किया जाएगा तो ये कहीं न कहीं संविधान के खिलाफ है।
ये रणनीति के तहत जो है उनके ऊपर अटैक किया गया, उनमें चार आदमी आए और रात का समय था, फिर इसके बाद उनको आरोप लगा रहे हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Hindustan ki bat, मैं हूं आपके साथ रमन। जनपद जौनपुर में कुछ ऐसी कहीं न कहीं पुलिस का तांडव देखा गया, कहीं न कहीं वो निंदनीय है। अगर एक विधायक के साथ जिस तरह से पुलिस पेश आती है, यह बड़ा सवाल है। और उत्तर प्रदेश में जिस तरह से लॉ एंड ऑर्डर की बात करते हैं मुख्यमंत्री, और कोई एमएलए अगर जनता चुनती है, अगर उसके साथ इस तरह से दुर्व्यवहार हो तो कहीं न कहीं गलत है। अब ये तो जांच करने का विषय है क्या सच्चाई है, लेकिन बातचीत करने के लिए मेरे साथ डॉक्टर मनोज, Samajwadi party के वरिष्ठ नेता और पूर्व के एमएलसी के प्रत्याशी भी हैं। बहुत स्वागत सर।
बहुत बहुत धन्यवाद।
आ, क्या लग रहा है सर, Samajwadi party ke vidhayak मल्हनी laki Yadav के साथ जिस तरह से पुलिस का तांडव और कहीं न कहीं उनको बता, उनको कहीं न कहीं उनके ऊपर आरोप भी लग रहा है कि कहीं न कहीं वो बंधक बनाकर पीडब्ल्यू विभाग के लोगों को रखे थे।
नहीं देखिए, जो आरोप को जो मैंने सुना है, मैंने जो जाना है, जहाँ तक जानकारी निकाला है मैंने, तो वहाँ पे ये पता चल रहा था कि चार आदमी उनके घर पे अटैक करते हुए आए, उन्होंने कैमरे में दिखवाया और तीन आदमी को उन्होंने पकड़ा और फिर इसके बाद एक भाग गया, जो उन्होंने बताया, जो जानकारी आई है।
जी। जी।
और कैद करके अगर रखने वाली बात अगर होती तो वो विधायक जो थे उन्होंने एसपी को फ़ोन लगाया और तुरंत तत्काल जवाब उनको सूचना दिया कि ऐसे ऐसे अरे अज्ञात व्यक्ति हमारे गेट के सामने, हमारे घर के सामने नज़र आए हैं और तीन आदमी पकड़ लिए गए हैं, एक आदमी फरार है।
जी।
सर कृपया हम चाहते हैं कि इसकी, इसमें तुरंत जो है थाने पे या किसी तरीके से सूचना देकर इसकी जानकारी नहीं, प्रशासनिक अधिकारी जानकारी दें।
प्रशासनिक अधिकारियों को भेजा जाए।
जहाँ तक ये जो हुआ है मामला, और देखने में भी लग रहा है कि इस तरीके से अगर एक आदमी अगर आ, उनको बंधक बना के रखता, अपहरण करके रखता, तो फिर वो पुलिस प्रशासन को फ़ोन क्यों करता?
जी। लेकिन सर पुलिस जिस तरह से आरोप लगा रही है तो कहीं न कहीं क्या लग रहा है आपको?
देखिए, जहाँ तक मैं अब मैं जो बोल रहा हूँ, ये सोची समझी रणनीति के तहत जो है उनको टारगेट किया गया है और ये इसमें कोई छोटा मोटा मामला नहीं है, बहुत बड़ा मामला है।
जी।
ये रणनीति के तहत जो है उनके ऊपर अटैक किया गया, उनमें चार आदमी आए और रात का समय था, फिर इसके बाद उनको आरोप लगा रहे हैं। रात में दारू पी रहा आदमी या फिर टहल रहा है, कैसे कर रहा है, उससे पुलिस से क्या मतलब है, वो पर्सनल लाइफ है।
तो पर्सनल लाइफ है जी।
अब पुलिस अगर वहाँ गई है तो वो ये बताइए, अगर वो दारू पिए हुए थे तो क्या पुलिस भी दारू पी हुई थी?
जी।
जो जो अरे पुलिस उनका कॉलर पकड़ के घसीट रहा है, एक माननीय है, एक विधायक है।
जी।
मैं समझता हूँ एक विधायक को इस तरीके से अगर घटना घटित होगा तो आम जनता के साथ क्या होगा। और हम हम ये जान चा, चाहते हैं कि सही मायने में योगी सरकार वास्तव में टाइट है मामले को लेकर। तो भले विपक्ष के नेता हों, हर तो हैं उनके सदन के व्यक्ति हो, वो उसी सदन में बैठते हैं जिस सदन में वो बैठते हैं, भले विपक्ष के वाली कुर्सी पे बैठते हों, पर उनके विधायक, उनके शासन में अगर विधायक के साथ इस तरीके से घटना हो रही है तो उनके विधायक के साथ भी हो सकता है इस तरीके से।
जी बिल्कुल। जी।
तो इस पे एक्शन लें। मैं तो मुख्यमंत्री साहब से यह आग्रह भी करूंगा और इस तरीके से लोकतंत्र में इस तरीके से नहीं होना चाहिए कि जहाँ पे संविधान खतरे में आ जाए और संविधान खतरे में आ जाए और संवैधानिक तरीके से वो व्यक्ति थे जो कि लोकतंत्र के तहत वो आए हुए हैं, जनता उनको जिताई है, हज़ारों लोग वोट दे के उनको विधायक बनाए, तो कहीं न कहीं लोकप्रियता है इस तरीके से लेकर।
जी, संविधान जी। लकी लकी यादव का सर कहीं न कहीं कहा जा कह रहे हैं और जिस तरह से हमने एसपी साहब को तत्काल फ़ोन किया और तुरंत हमको प्रशासनिक के कोई भी व्यक्ति नहीं दिखाई दिए।
और नहीं देखिए, दिखाई तो दिए मगर ऐसा दिखाई दिए कि जैसे लग रहा है कि उन्हीं के ऊपर अटैक कर रहे हैं।
जी।
एक आम आदमी है और किसी के घर में जाके इस तरीके से घटना करना ये कोई अरे अच्छी बात नहीं है, ये बहुत बुरी बात है। इसकी मैं निंदा करता हूँ और ये मैं इसके इतना ज़्यादा भर्त्सना करता हूँ कि इस तरीके से जो घटना हो रहा है लोकतंत्र में कभी देखने को नहीं मिला, ये पहली बार देखने को मिल रहा है।
बंधक बनाने की बात जहां तक पुलिस के प्रशासनिक अधिकारी सर कर रहे हैं, और हो सकता है कि कैमरे भी लगे होंगे, कैसे व्यक्ति कब आया और कितने बजे आया, एक चीज़ की इसकी तो जांच हो सकती है।
तो वो कैमरा लगा हुआ है, उनके यहाँ सारी जानकारी, तभी ना वो आदमी जानकारी दे रहा है।
जी।
अगर वो विधायक अगर जानकारी दे रहा है तो सच्चाई है तभी जानकारी दे रहा है।
जी।
और जहाँ तक मैं जान रहा हूँ कि इस तरीके की घटना नहीं होनी चाहिए और ये समझी सूझी रणनीति के तहत जो ये कार्य किया जा रहा है और बहुत निंदनीय, मैं इसकी बहुत निंदा करता हूँ।
उत्तर प्रदेश की शासन में अगर इस तरह से किसी विधायक के साथ कॉलर खींचा जाएगा और किसी के साथ दुर्व्यवहार किया जाएगा तो ये कहीं न कहीं संविधान के खिलाफ है। सरकारें किसी की हों और लॉ एंड ऑर्डर को कहीं न कहीं ध्यान देना चाहिए। पुलिस के कर्मचारी हों या अधिकारी हों, अगर इस तरह से किसी विधायक के साथ गलत हो तो उसकी जांच करके और सही उसकी कहीं न कहीं दिशा निर्देश करें, ये नहीं कि किसी का कॉलर खींचे। डॉक्टर साहब।
जी ज़रूर, ऐसा नहीं होना चाहिए। देखिए मेन चीज़ अगर इस तरीके से काम अगर होता रहेगा, कल आज, आज उनकी सरकार है, कल दूसरे की सरकार होगी, फिर तीसरे की सरकार होगी, इस तरीके से अगर कार्य होते रहेंगे तो जनता का एक दूसरे के ऊपर भरोसा उठ जाएगा।
जी।
एक चीज़, दूसरी चीज़, विधायक रहने के बाद वहाँ की जनता उस पर विश्वास करता है कि यदि अगर कोई काम इस तरीके का मैटर अगर फंसता है तो मैं विधायक के पास जाऊँगा, काम हो जाऊँगा। जब विधायक के साथ ही ऐसा होगा तो सोचिए कि जनता किस पे भरोसा करके कहाँ कैसे किससे अपना दुख सुनाएगी।
और Samajwadi party के बड़े पॉलिटिकल नेता हो तो जिला अध्यक्ष सहित तमाम विधायक यहाँ के मिलने भी गए थे एसपी साहब से लेकर हर जगह मिलने के लिए, अभी तक कुछ रिस्पांसिबिलिटी उसकी?
अब जान ही रहे हैं रमन जी, सरकार किस तरीके से चल रही है, किसकी सरकार है और किस तरीके से एक मतलब कांस्टेबल जिसकी कोई वो नहीं है, वो ऐसे व्यक्ति जाके एक विधायक का कॉलर खींचता है तो ये बहुत शर्मनाक बात है।
जी। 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 जी।
कोई एसपी से कोई मामला हो, अब देखिए बदलाव तो जनता करेगी।
हो सकता है कभी बदलाव होगा।
ये
क्या आप लोग भी इसी तरह से पेश आएंगे?
नहीं, हमारे हम एक Samajwadi party जो है एक सोशलिस्ट पार्टी, Samajwadi party सबको लेके चलने वाली पार्टी है।
जी।
समाजवादी ये कल्चर नहीं दिखाता। समाजवादी का कल्चर ये है कि आम जनता का काम कैसे होगा, आ, आम आ, आम आदमी परेशान जो है उसकी परेशानियों की निजात कैसे दिलाई जाएगी, सरकार में विकास कैसे होगा, सरकार एक आम आदमी को सुविधा कैसे पहुंचाएगी, ये समाजवादी सरकार की सोच होती है। ये समाजवादी सरकार की सोच नहीं होती कि कोई गुंडा बदमाशी करे, किसी का अपहरण किया जाए, किसी को मर्डर किया जाए, किसी को शूट आउट किया जाए।
जी।
ये ये Samajwadi party का कल्चर नहीं है।
चलते चलते डॉक्टर साहब से एक सवाल और मेरा रहेगा। पॉलिटिकल पार्टियां लगातार नगर पंचायत चुनाव को लेकर अपनी दावे ठोक रही हैं, क्या लग रहा है Samajwadi party कितना इस बार सीट ले आ पाएगी, जितने भी ना नगर पंचायत और नगर पालिकाएं हैं?
प्रत्याशी अपनी मेहनत कर रहे हैं और प्रत्याशी मेहनत कर रहे हैं, Samajwadi party के कार्यकर्ता मेहनत कर रहे हैं, नेता मेहनत कर रहे हैं और अब तो जनता देव
जी। 2024 का कुछ संदेश आप लोगों का?
2024 में बढ़िया है और 2024 में जहाँ तक जान रहे हैं कि जो विकास पे बात हो रही थी कि मतलब विकास हो रहा है, विकास जहाँ नहीं वहाँ तो नहीं हो रहा, इस सरकार में देख रहे हैं कितना विनाश हो रहा है। और मेन चीज़ मान चलिए कि इस बार मुद्दा है नौकरी।
जिस तरह से जिस तरह से विपक्ष एक जुट हो रहा है डॉक्टर साहब लगातार, जैसे बिहार के मुख्यमंत्री और डिप्टी सीएम के तेजस्वी यादव हैं और नीतीश जी, और लगातार हर पॉलिटिकल पार्टी के मुखिया से मिल रहे हैं, क्या लग रहा है, कुछ संदेश उसका आप बताइए।
नहीं देखिए, विपक्ष ज़रूरी है, ये इसी लोकतंत्र की ये एक बहुत अच्छा अरे चेहरा दिखता है इस तरीके से कि लोकतंत्र का ही मतलब होता है कि लोगों को मिला के लेके चलने का।
जी।
और हर हर एक व्यक्ति की सोच जब आती है तो हर एक दल आता है तो एक गुलदस्ते की तरह तैयार होके वो कितनी खूबसूरती देगा इस देश के लिए, उस चीज़ के लिए सब लोग प्रयास करते हैं। और ज़रूरी भी है, ज़रूरी भी है कि विपक्ष एक साथ होकर जो हम भाई 2024 का चुनाव लड़े और लड़े और जनता को जो है, जो इस तरीके से जनता अभी देखे होंगे नोटबंदी, फिर नौकरी को लेकर, फिर इसके बाद मतलब कि पुलिस कस्टडी में रख के उनको उनकी हत्या कर देना, फिर इसके बाद जो है मतलब कि मतलब इतना ज़्यादा हो गया है ना कि देखिए वो हाथरस का मामला, फिर महिलाओं के साथ जो है
यानी विपक्ष का अच्छा संदेश है। लेकिन सर माफियाओं को लेकर मुख्यमंत्री जी कह रहे हैं कि माफिया कहीं न कहीं भाग रहे हैं, तो अब तो बात की बात है, लेकिन पुलिस कस्टडी में जिस तरह से मौत हुई है ये तो सवाल है।
माफिया किसी दल में ऐसा नहीं कि नहीं है, हर दल में माफिया है और कोई इसी दल में देख लीजिए किसी किसी के साठ साठ मुकदमे हैं और हर एक ज़िले में ऐसे ऐसे माफिया हैं, उन माफियाओं को उठाएं ना, टॉप टेन जो टॉप हंड्रेड लिस्ट निकालें, सौ की लिस्ट निकालें, पता चल जाएगी जो है।
जी। जी जी। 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 चलिए, बात करते करते दूसरा मुद्दा उठ गया। बातचीत करने डॉक्टर मनोज जी मेरे साथ थे और Samajwadi party के ऐसे प्रखर नेता हैं कि किसी भी बात को बेबाकी से बोलते हैं, ये नहीं कि छुप कर बोलते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर साहब।
धन्यवाद।
हिंदुस्तान बात के साथ मैं रमन, जय हिंद, जय भारत।